कैमरे दस धरो, मोदी जी अब बस करो। आप लगातार देखेंगे देश के प्रधानमंत्री एम फैक्टर पर राजनीति कर रहे हैं। कहां से शुरू की थी उन्होंने राजनीति? अपनी मां से शुरू की थी। मां से मां को राजनीतिक स्टंट बना लिया था और इसके साथ साथ मटन, मछली, मजार, मंगलसूत्र, मंदिर, यहां तक कि मुसलमानों को भी नहीं छोड़ा और इसके साथ साथ अब महात्मा गांधी पर आ गए हैं मोदी जो हैं और अब इसके बाद जो है वो मां से मौन हो गए हैं। देश के प्रधानमंत्री ध्यान लगाने के लिए कन्याकुमारी की धरती पर जा पहुंचे हैं। लेकिन सोचिए, एक सवाल खड़ा होता है देश के प्रधानमंत्री पर, जब जब देश की जनता तकलीफ में होती है, परेशानियां झेल रही होती है, देश के प्रधानमंत्री एक धर्म का सगुफा छोड़ देते हैं। और इसी तरीके से देश के प्रधानमंत्री ने ये तीसरी बार मेडिटेशन की यानी ध्यान की मुद्रा में जाकर शरण ले ली है, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री को अब लगने लगा है कि अब की बार 400 पार का आंकड़ा पार करना बेहद ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री ने जिन जिन मुद्दों को उठाने की कोशिश की, असल में वो उन्हीं को एक्सपोज करते गए। भारतीय जनता पार्टी पिछले 10 सालों में जिस तरीके से विफल सरकार रही है, विपक्षी नेताओं के साथ साथ देश की जनता मोदी से मुद्दों पर बात करना चाहती है, लेकिन मां से मोदी जी जो हैं वो मां से मौन हो गए हैं। और सोचिए, मंगलसूत्र की हिफाजत के साथ साथ वो मछली पर राजनीति कर रहे थे, मटन पर कर रहे थे, मंचों से मुजरा तक की बात कह रहे थे, विपक्षी नेताओं को किन शब्दों से जलील किया जा रहा था और वो अपने पद की गरिमा को भी तार तार कर रहे थे। लेकिन सोचिए, देश की जनता अभी भी उनसे वही सवाल पूछ रही है कि 10 साल का रिपोर्ट कार्ड दिखाइए देश के प्रधानमंत्री मोदी जी, क्योंकि आप लगातार एम फैक्टर पर काम कर रहे हैं, एम फैक्टर पर ही काम करना है तो मां से महिलाओं की सुरक्षा पर बात कीजिए, मां से मणिपुर पर बात कीजिए, मां से महंगाई पर बात कीजिए, मां से महिला खिलाड़ियों को जिस तरीके से घसा-, घसीटा गया था उस पर बात कीजिए। सोचिए, जब जब देश की जनता तकलीफ में हुई, उसी तरीके से कायरता के साथ देश के प्रधानमंत्री मोदी ने भागने का काम किया। आप लगातार देखेंगे नोटबंदी में लंबी लंबी कतारों में देश की जनता जो है वो तकलीफों का सामना कर रही थी। कोरोना महामारी में देश की जनता पलायन करने के लिए मजबूर हो गई थी और आज देश की राजधानी के साथ तमाम पूरे भारतवर्ष में गर्मी जो है वो आग उगलती हुई गर्मी है, उसका टेम्परेचर इतना हाई है कि पानी की किल्लत का सामना करना पड़ रहा है जनता को, बिजली गुल हो जा रही है। कुछ राज्यों में जहां डबल इंजन की सरकार है वहां बिजली की कटौती की जा रही है, जनता जो है वो गर्मी से अपना दम तोड़ रही है। अस्पतालों में लाइटें काट दी गई हैं, लेकिन देश के प्रधानमंत्री एसी के बड़े बड़े एसी के बने हुए हॉल के अंदर मेडिटेशन कर रहे हैं। उन तमाम मुद्दों पर मौन है, लेकिन जनता तो सवाल पूछेगी। जनता जो है वो खामोश नहीं रहेगी, भले ही देश के प्रधानमंत्री जवाब दें या ना दें, जनता अपने वोट से चोट कर चुकी है और 4 जून को फैसला हो ही जाएगा कि देश के प्रधानमंत्री इस बार 400 पार लेकर आ रहे हैं कि सीधा सत्ता से बाहर जा रहे हैं। रवीश कुमार ने बड़ा ट्वीट किया है। सोचिए देश के प्रधानमंत्री इवेंट मैनेजमेंट की राजनीति कैसे करते हैं। तमाम पेपर्स की आज आप फ्रंट पेज को देखेंगे तो उसमें देश के प्रधानमंत्री को एक नए अवतार में दिखाया गया है। ऐसा लगता है देश के प्रधानमंत्री को प्रधानमंत्री से ज्यादा भगवान बनने की इच्छा शायद अधूरी रह जाएगी, इसलिए वो हर वो कोशिश करना चाहते हैं और लगातार अपने आप को इतिहास में जिंदा रखने के लिए वो देश की जनता को मारने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं। सोचिए, रवीश कुमार लिखते हैं, ध्यान करने नहीं जा रहे हैं, ध्यान का कवरेज करवाने जा रहे हैं। ये टीवी का कवरेज वाला सबसे पहले लंबा ध्यान होगा। देश में कोई नया बाबा आता था तो यही करता था, जमीन के भीतर समाधि लेता था, शहर उमड़ पड़ता था। यही टेक्निक है। 4 दिन बाद निकलता था, किसी को नहीं पता भीतर था भी या नहीं। 10 साल इन्हें ये सबसे गुजर ना पड़ रहा है, काम नहीं कर सके, कभी मंदिर, कभी इंटरव्यू, कभी ध्यान, कभी फिर कहेंगे कभी छुट्टी नहीं ली। बताना चाहिए कि ये ध्यान काम है या छुट्टी ली है। कहीं ये खबर ना चलवा दे कि ध्यान से फाइलों पर साइन कर दें। पीएमओ में रखी कलम और उठी और आप साइन का आयुक्त हमेशा के लिए सेवा विस्तार कर दिया जाए। सोचिए, देश के प्रधानमंत्री वन नेशन वन इलेक्शन पर काम कर रहे हैं। सोचिए, जब उन्हें जनता के तमाम मुद्दों पर बात करनी चाहिए, तमाम मुद्दों पर उनको खुलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए, तो वो मेडिटेशन करने चले गए। सोचिए, देश के प्रधानमंत्री के मेडिटेशन का भी मजाक उड़ रहा है, क्योंकि ये इवेंट मैनेजमेंट है और मेडिटेशन नहीं, ये एडिटेशन है। लगातार कैमरों के साथ मेडिटेशन किया जा रहा है और देश की जनता को जरूरी मुद्दों से गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। सोचिए, ये तस्वीर सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल हो रही है। कैमरे के साथ देश के प्रधानमंत्री मेडिटेशन करने गए। आप देखेंगे रेड कारपेट पे, समुंदर के अंदर रेड कारपेट बिछवाई गई थी और साहब जो हैं उस पर चलने का प्रयास कर रहे थे, ध्यान मुद्रा में बैठने का प्रयास कर रहे थे। गुफाओं के अंदर कैमरा लेकर जाने वाले देश के पहले प्रधानमंत्री माँ से मोदी हैं। मोदी जी के लिए धर्म चुनावी हथियार है, आस्था विषय नहीं, मोदी पाखंड बंद करो। तो सोशल मीडिया पर मोदी का भारी विरोध हो रहा है। श्रीनिवास लिखते हैं, बाबा कैमरेश्वर कोई एंगल बाकी नहीं रह गया प्रभु, आठ आठ कैमरे लगाए गए तब जाके देश के प्रधानमंत्री मोदी का मेडिटेशन हो रहा है। असल में ये मेडिटेशन नहीं, ये ध्यान भटकाने की कोशिश की जा रही है। कैसे भी करके मोदी चुनाव जीतना चाहता है। राम मंदिर वाला टोटका ज्यादा दिन नहीं चला तो साहब मटन मंगलसूत्र महात्मा मस्जिद मुसलमान पर उतर आए। मोदी द्वारा ढोंग पाखंड अंधविश्वास पर अनेकों पैसों बर्बाद किए ताकि जनता धर्म की चाशनी में डूबी रहे। हैशटैग मोदी पाखंड बंद करो। सोशल मीडिया पर मोदी का बाइकॉट किया जा रहा है, मोदी का बहिष्कार हो रहा है, मोदी का विरोध हो रहा है, लेकिन मां से मोदी मौन है। मां से मोदी जो है वो एम फैक्टर की राजनीति कर रहे थे, लेकिन इस बार मोदी का जो है जादू नहीं चल पाया है। 2014 में बहुत नारा गूंजा था, बहुत हुई पेट्रोल की मार, अब की बार मोदी सरकार। पेट्रोल 35 रुपए लीटर का वादा था, हो गया 100 पार, इससे पहले कि 400 पार हो जाए जनता ने तड़ीपार का निर्णय लिया है। सोचिए देश की जनता के साथ किस तरीके से खिलवाड़ किया जा रहा था। और आज भी तीसरी बार सरकार बनाने का दावा करने वाले देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी भी धर्म का लॉलीपॉप जनता को पकड़ा रहे हैं। सोचिए धर्म का झुंझुना कब तक जनता बजाती रहेगी, कब तक आप उसको धर्म की चाशनी में डुबोकर गुमराह करते रहोगे। जनता को रोजगार चाहिए, जनता को रोटी चाहिए, जनता को नौकरी चाहिए, जनता को सुरक्षा चाहिए। जिस तरीके से देश के प्रधानमंत्री ने गरीबों के नाम पर, पिछड़ों के नाम पर, आदिवासियों के नाम पर ओबीसी फैक्टर कार्ड फेंक कर जनता को लुभाने की कोशिश की, वो सब और सब खोखले वादे निकले। कैमरे दस धरो मोदी जी अब बस करो। दस साल समाज को असफल बनाने के बाद चुनाव के आखिरी चरण में ध्यान करना इतनी मजबूरी है, देश से भाजपा को हटाना अब बेहद जरूरी है। तो देश की जनता मोदी से बहुत नाराज है। दस साल देश का सब कुछ अपने मित्र अडानी को देने के बाद चुनाव के आखिरी चरण में ध्यान करना इनकी मजबूरी हो चुका है। 750 से ज्यादा किसान शहीद हो गए। मोदी के मुंह से संवेदना के दो बोल नहीं निकले। किसानों को परजीवी, खालिस्तानी, देशद्रोही, आतंकवादी और न जाने क्या क्या बोल दिया। वो ही मोदी पंजाब में वोट मांगने के साथ साथ मां से मोदी मौन हो चुके हैं। जनता जो है उनको मुद्दे याद दिला रही है। मां से मणिपुर, मां से महिला पहलवान, महंगाई भी थी मोदी जी, आप मौन रहे। तो देश के प्रधानमंत्री जो हैं पूरे तरीके से एक्सपोज हो चुके हैं। आखिरी चरण का चुनाव कल होने जा रहा है। देश के प्रधानमंत्री को अब लगने लगा है कि हम अब सत्ता से बाहर जा रहे हैं। स्वघोषित भगवान से सवाल पिछले दस साल में देश को बेहाल कर दिया, तो देश के प्रधानमंत्री खुद को भगवान बनाने की कोशिश कर रहे हैं। सोचिए, इतिहास में जिंदा रहने के लिए आपको काम करना बेहद जरूरी है। देश के प्रधानमंत्री का जब जब इतिहास लिखा जाएगा तो उनका भी दामन खून से लिखा होगा, उनके ऊपर भी तमाम लोगों की हत्याओं का आरोप जो है उनके इतिहास को उनको बदनाम करते हुए लिखा जाएगा। निवर्तमान प्रधानमंत्री ने जब भी मुंह खोला है केवल झूठ, बकवास, फरेब और नफरत ही निकली है, जिसे भारत का नागरिक बखूबी जान चुका है और इस बार भाजपा को भगाने के लिए तैयार है। बहुत हुई मोदी तेरी गुंडागर्दी, अब नया आएगा दौर, न्याय का दौर। कांग्रेस लगातार गारंटी दे रही है भाजपा को भगाने की गारंटी जो है इंडिया गठबंधन दे रहा है, लेकिन विकास की गारंटी पिछले दस सालों से मोदी सरकार दे रही थी, जो इस बार फ्लॉप होती हुई दिखाई दे रही है। मोदी मंगलसूत्र, मुजरा, मटन, मछली, मुस्लिम पर रोज भाषण, लेकिन याद ना आई महंगाई, क्योंकि भाजपा ने बेरोजगारी और पेपर लीक की नीति अपनाई। मोदी भाषणों में बौखलाए, चिल्लाए, गरजे, लेकिन जनता इंडिया गठबंधन के लिए वोट करती रही। थकार कर मोदी ने मौन व्रत कर लिया है, वो तो बना नहीं सके, कांग्रेस की अगुवाई में बनेंगे अब शहर और गांव स्मार्ट। सोचिए, दस दस कैमरों के साथ देश के प्रधानमंत्री मेडिटेशन कर रहे हैं। मनमोहन सिंह ने बड़ी बात कही है। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने लोकसभा चुनाव के प्रचार के अंतिम दिन मोदी को सबसे नकारात्मक प्रचार वाला पीएम बताया, जिन्होंने अपने पद की गरिमा को तार तार किया। हमारे पास आखिरी मौका है कि हम अपने संविधान, लोकतंत्र को बचाएं और ये भारत में तानाशाही चाहते हैं। देश के प्रधानमंत्री मां से मौन रहे, लेकिन जनता चीख चीख कर देश के प्रधानमंत्री की पोल खोल रही है, देश के प्रधानमंत्री को एक्सपोज कर रही है। मां से मोदी का जो मां से राजनीति शुरू हुई थी, अब मां से मौन पर आके समाप्त हो गई है। इस खबर पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। मां से कोई मुद्दा मोदी का अधूरा रह गया हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।